नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, ठंडियों में हमेशा हमारे मांसपेशियों में, हमारे जोड़ों में दर्द बना रहता है, अकड़न जकड़न सी बनी रहती है। तो आज मैं आपको Homeopathy की दो पेटेंट दवा बताऊंगा, एक पीने की दवा और एक ऑयल, जो मैं अमूमन अपने क्लिनिक में हमेशा अपने क्लिनिक में यूज़ करता हूँ और रिजल्ट्स पेशेंट में तुरंत होते हैं, बहुत ही जल्दी असर करती है। तो अगर आपके जोड़ों और मांसपेशियों में बहुत तेज़ दर्द, अकड़न और जकड़न अभी है ठंडी में, तो ये वीडियो आखिरी तक आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ। इसके अलावा आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है। इसके अलावा मैं कहीं पर भी आपको व्हाट्सएप नंबर नहीं देता हूँ, ना ही मैं किसी को कॉल करता हूँ, ना ही मैं किसी को मेडिसिन देता हूँ, ना ही मैं ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन देता हूँ। तो अगर आपको किसी फेक अकाउंट से मेरा फ़ोटो लगा रहता है, कभी-कभी आजकल youtube पे चल रहा है, मैसेज सेक्शन में फेक अकाउंट आते हैं, तो उन सबसे बचें। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों, ठंडियों में अक्सर हमेशा मांसपेशियों में, जोड़ों में दर्द, सूजन, अकड़न और जकड़न बनी रहती है। ये कॉमनली होता क्यों है? ठंडी में एक्चुअली में क्या होता है, हमारा थोड़ा ब्लड सर्कुलेशन भी हल्का जो है वो कम हो जाता है, ब्लड गाढ़ा हो जाता है और साथ ही साथ हमारी मांसपेशी थोड़ी टेंडर हो जाती है, थोड़ी उसमें से अकड़ आ जाती है मांसपेशी में ठंडी के कारण, जिसके कारण जो है हमारा जो मूवमेंट होता है वो मूवमेंट करने में कभी-कभी जो है एकदम से मांसपेशी में अकड़न आ जाती है, एकदम से जकड़न आ जाती है और ठंडी में कैल्शियम की भी कमी होती है बॉडी में, तो उसके कारण भी मांसपेशी में अकड़न जकड़न आती है। जिन्हें rheumatoid arthritis, osteoarthritis, gout, sciatica जैसी समस्या रहती है, तो ऐसे पेशेंट्स को ठंडी में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और उन्हें दर्द, जकड़न, अकड़न बहुत ज़्यादा महसूस होता है, वो बहुत तकलीफ़ में रहते हैं। तो उनकी तकलीफ़ दूर करने आज मैं आया हूँ और तो
ऐसी Homeopathic medicine बताऊंगा।
जो मैं सालों से अपने पेशेंट्स को दे रहा हूँ, आपको भी अक्सर मैंने ऑनलाइन रिकमेंड किया है मेरे लाइव वीडियोस में, तो मैं हर दिन लाइव ज़रूर करता हूँ। तो आप मेरे लाइव वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। और हाँ, इस वीडियो को मतलब मेडिसिन बताने से पहले आप मैसेज सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको अगर रूमेटॉइड अर्थराइटिस, गाउट अर्थराइटिस या किसी भी तरह की जोड़ों, हड्डियों या मांसपेशियों या नसों संबंधित समस्याएं हैं तो ज़रूर आप लिखें। मैं कोशिश करूंगा आपको आंसर देने की और आपकी प्रॉब्लम पढ़ के मैं उस पर वीडियोस भी बनाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए आज की सबसे पहली मेडिसिन, और आज की पहली जो मेडिसिन है वो है alpha MP, alpha muscular pain drop. दोस्तों ये Schwabe की है, डब्ल्यू एस आई की है, विल्मर Schwabe इंडिया की ये एक पेटेंट मेडिसिन है। सालों से होम्योपैथिक डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं, रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। मेरे क्लिनिक में भी मैं सालों से ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ, रिजल्ट्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो सबसे पहले जानेंगे इसके अंदर कौन-कौन सी मेडिसिन है और वो क्या करती हैं। उसके बाद मैं इसको लेने का तरीका बताऊंगा और किस-किस प्रॉब्लम में आप ले सकते हैं ये भी बताऊंगा। तो दोस्तों इसके अंदर जो है वो रक्सटॉक्स है, जो कि जोड़ों के दर्द, मांसपेशियों के दर्द में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। खासकर अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस या रूमेटॉइड आर्थराइटिस या गाउट की समस्या है तो उसे ये ठीक करता है और दर्द को बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक करता है। पेन किलर है, लेकिन नेचुरल पेन किलर है, तो इससे आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट नहीं होते। तो रक्सटॉक्स के बारे में आप जानते ही हैं, बहुत सारे वीडियोस मैंने इस पे बनाए हुए हैं। दूसरी मेडिसिन है इसमें ब्रायोनिया। ब्रायोनिया दोस्तों भी पेन किलर है और <laughs> रक्सटॉक्स के जैसे ही लगभग असर करती है। दर्द बहुत ज़्यादा होता है जब आप चलते हैं फर्स्ट मोशन में, बहुत तेज़ आपको दर्द होता है और जैसे जैसे आप चलते हैं तो बहुत तेज़ आपको दर्द होता है। और ख़ासकर जोड़ों का दर्द अगर चलने पर हो, बहुत ज़्यादा मूवमेंट पर हो, तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है ब्रायोनिया। दोस्तों तीसरी मेडिसिन इसमें फिलिपिंडूरा डली हुई है, मदर टिंचर में है। ये दवा जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है और ये दवा बाकी पेटेंट मेडिसिन से इसे थोड़ा अलग करती है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें सिम्सिफ्यूगा है और सिम्सिफ्यूगा दोस्तों कमर के दर्द के लिए बहुत ही बढ़िया दवा है। और मैं ये बता दूं कि एमपी ड्रॉप जो है वो कमर के दर्द के लिए तो काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। अगर आपको sciatica की प्रॉब्लम है, कमर का दर्द है, अकड़न जकड़न है, पीठ में दर्द रहता है, सर्वाइकल का पेन होता है, तो एमपी ड्रॉप बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। सर्वाइकल के लिए हालांकि स्पॉन्डिन ज़्यादा बेहतर है, लेकिन एमपी ड्रॉप भी आप यूज़ कर सकते हैं। कमर के दर्द के लिए, sciatica के पेन के लिए ठंडियों में ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और लास्ट में इसमें अर्टिका यूरेनस मदर टिंचर डला हुआ है। मोस्टली ये यूरिक एसिड को कम करता है और घुटने के दर्द और छोटे-छोटे जो उंगलियों में दर्द रहता है या अंगूठे में जो दर्द रहता है उसे ये ठीक करता है। तो बहुत ही इफेक्टिव ये कॉम्बिनेशन है। अब एमपी ड्रॉप आप कैसे यूज़ करें, इसे लेने का तरीका बहुत सिंपल है, मैं खोल के दिखाता हूँ।
कि इसके अंदर कैसा है। ये ये सीसी है, इसे आप खोलिए, एक आधा कप गुनगुना पानी लीजिए, क्योंकि ठंडी में ले रहे हैं तो थोड़ा गुनगुना पानी ज़्यादा अच्छा रहेगा। गर्मी में आप ठंडे पानी में भी यूज़ कर सकते हैं। आधे कप गुनगुने पानी में 20 से 25 बूंद इसे डालिए और फिर उसे पी लीजिए। हल्के से पीजिए, जैसे चाय पीते हैं ना वैसा पीजिए, एक बार सुबह, एक बार दोपहर में, एक बार रात में। ये मेडिसिन तीन दिन तक लीजिए, आपको आराम लगे तो फिर आप ये मेडिसिन पूरी लीजिए और पूरी सीसी ख़त्म कर दीजिए, आपका muscle pain, स्टिफनेस ये सब ठीक हो जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा दर्द हो तो हर एक एक घंटे में आप दो तीन बार रिपीट करेंगे तो दर्द में आराम लग जाएगा। ये मेडिसिन आपको होम्योपैथिक शॉप में आसानी से मिलेगी और इसकी प्राइस भी अच्छी है। अभी हालांकि आजकल जो पेटेंट Homeopathic medicine <laughs> है उनकी प्राइस एकदम से बढ़ती जा रही है, हर महीने बढ़ती है। मैं भी इससे थोड़ा परेशान हो गया हूँ, पेशेंट्स को बताने में बड़ा मुश्किल होता है कि इस महीने बढ़ गई, फिर इस महीने बढ़ गई। तो अभी फ़िलहाल इसकी एक सौ दस रुपये प्राइस है, कुछ महीनों पहले शायद सौ रुपये थी। तो Alpha mp drop बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। और दूसरी मेरी फेवरेट, और मैंने इस पर एक बहुत पुराना वीडियो है मेरा इस पर, हालांकि उस समय ये रूमा टोन नाम से आती है, आजकल ये Rheumacon oil नाम से आता है। ये Hapdco कंपनी का ऑयल है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव ऑयल है। मैं इसके अलावा कोई और ऑयल अपने पेशेंट्स को नहीं देता हूँ। सालों से, लगभग दस बारह सालों से मैं ये अपने पेशेंट्स को दे रहा हूँ रेगुलरली, मैंने इसे चेंज नहीं किया। कैसा भी दर्द हो जोड़ों में, मांसपेशियों में, इस ऑयल को लगाएंगे आपको आराम लग जाएगा। तो इसके अंदर क्या-क्या डला हुआ है वो मैं आपको बता दूं। मोस्टली इसमें आर्निका, कैंथेरिस, रक्सटॉक्स, मेंथा और कैम्फर है। आर्निका बहुत ही बढ़िया दवा है as a pain killer, blood circulation improve करती है। और बाकी जो मेडिसिन है वो एक्सटर्नली अप्लाई करने से एक ठंडक, एक जो ऑयल आप लगाते हैं ना दर्द का, तो वो एक जो गर्माहट, एक ठंडक प्रदान करती है। तो बाकी जो कंपोनेंट है वो आपका दर्द तुरंत सोखने के लिए काम आते हैं और इससे दर्द में तुरंत आराम लगता है। बहुत ही बढ़िया ऑयल है, मैं इसे बहुत सालों से यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इसे बहुत पहले, अभी तो इसकी M R P one seventy five है, ये भी मैं बता रहा हूँ ना, इस समय पेटेंट Homeopathic medicine की एम आर पी ऐसी तेज़ी से बढ़ रही है। तो ये भी अभी फ़िलहाल तो तेज़ी से बढ़ रहा है, वन सेवेंटी फाइव है इसका रेट, आगे चल के क्या होगा मुझे कुछ पता नहीं है। तो लेकिन इसे ज़रूर आप यूज़ करें, घर पे रखें। मांसपेशियों में, जोड़ों में दर्द हो, बुज़ुर्गों को दर्द हो, आपको दर्द हो, आपके बच्चों को दर्द हो, बस ये बच्चों से दूर रखें। बहुत तेज़ है, आंखों में लगा लेंगे तो बहुत तकलीफ़ होगी, तो ये चीज़ों बच्चों से ज़रूर इसे दूर रखें। बाकी आप सिंपली इसे यूज़ करें, दिन में दो तीन बार इसे लगाएं।
और बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। इसके बारे में मैं क्या बोलूँ, मतलब दर्द ठीक ही हो जाएगा। <laughs> तुरंत लगाने से तुरंत आराम लगता है। तो ये इतनी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और इसे आप रेगुलर यूज़ करते रहेंगे तो धीरे धीरे खासकर sciatica का पेन, बैक पेन ठीक भी हो जाता है। काफ़ी सारे पेशेंट मेरे <laughs> सिर्फ इसी से ठीक हुए हैं, कोई और दवा उन्होंने यूज़ नहीं की है। तो sciatica बैक पेन के लिए तो ये रामबाण दवा है। इसे आप सिंपली Alpha MP या कोई और इंटरनल मेडिसिन अगर आप ना लें, ये भी यूज़, सिर्फ सिंगल ये यूज़ करें तब भी आपको आराम लग जाएगा। ऑस्टियोआर्थराइटिस, घुटने के दर्द, कमर के दर्द, हर तरह के दर्द में, यहाँ तक कि अगर सिर में दर्द है थोड़ा ऐसे करके लगा लें, सिर का दर्द भी ठीक हो जाता है। लेकिन आँख का ध्यान रखिएगा <laughs> बहुत तेज़ है। तो आ, कहीं ऐसी जगह मत लगाएं जहाँ पर सेंसिटिव जगह है, वो फिर बहुत तेज़ ऑयल है। तो ये ऑयल सबसे इफ़ेक्टिव ऑयल है, इसे यूज़ करें। Rheumacon oil और Alpha Mp, ये दोनों, Alpha MP and Rheumacon oil, ये दोनों यूज़ करें। काफ़ी बढ़िया और इफ़ेक्टिव मेडिसिन। इसके अलावा आपको कुछ और यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। muscle pain के लिए सिंपली इफ़ेक्टिव मेडिसिन। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much.